जम्मू कश्मीर के कठुआ में आठ साल की बच्ची से गैंगरेप की घटना के बाद से पूरे देश के लोगों में गुस्सा भरा है। देश भर में महिलाओं और बच्चियों से लगातार हो रही दुष्कर्म व हत्याओं की घटनाओं पर देश के हर हिस्से से आवाज उठने लगी है। इसी कड़ी में शहर की छात्राओं ने भी सड़कों पर उतरकर मासूम के लिए न्याय की गुहार लगाई तो वहीं धर्म गुरुओं ने भी ऐसी घटनाओं पर अपना आक्रोश जाहिर किया।
जब कोई इस औरत को माँ कहता है तो उसको माँ का प्यार मिलता है। जब कोई बहन कहता है उसको बहन का प्यार मिलता है। पर जब कोई दरिंदा, जब कोई ऐसा पापी लोग, जब इस औरत को कोई गंदी निगाह से देखता है तो ये औरत चंडी का भी रूप ले लेती है। सो मैं कहना चाहता हूँ कि जैसा कि एक जम्मू कश्मीर में कठुआ ज़िले में और एक छोटी सी बच्ची आठ साल की, उसके साथ अत्याचार हुआ, जुल्म हुआ है, घोर पाप हुआ है।
जम्मू कश्मीर के कठुआ की घटना को लेकर आगरा में भी स्कूली छात्राओं ने शहर की सड़कों से लेकर शहीद स्मारक तक विशाल रैली निकाली। इस दौरान इस रैली में गुरुद्वारा गुरु के ताल की भी छात्राओं ने इस रैली में हिस्सा लिया। साथ ही केंद्र और राज्य सरकारों से ऐसे अपराधों में जल्द कठोर कानून बनाकर ऐसी घटनाओं को अंजाम देने वालों को कड़ी से कड़ी सजा देने की मांग उठाई।
मैंने इसलिए कहा है कि जब संसार में जब कोई अत्याचार जुल्म होता है कि वो औरत जिसको कोई माँ का रूप कहता है तो माँ का प्यार मिलता है, जब कोई दरिंदा उसको गंदी निगाह से देखता है तो वो एक चंडी का रूप ले लेती है। ऐसे ही एक चंडी का रूप अब पूरे भारत देश में जितनी महिलाएं हैं, जितनी हमारी बहू बहनें हैं, उन्होंने सबने हाथ में, कहने का भाव भाव है कि अपने हाथ में जिम्मेवारी ले ली है कि जी सरकार कुछ नहीं करेगी तो आने वाले समय में हम आगे उग्र रूप ले लेंगे। लोग रोष में हैं, सरकार को विनती है कि भाई अपनी जो ड्यूटी है उसको निभाएं।
साथ ही घटना पर सरकार के उदासीन रवैये के कारण ऐसी घटनाओं पर लगाम नहीं लग पा रहा है, जिसको लेकर धर्मगुरुओं में भी खासा आक्रोश व्याप्त है। सी न्यूज के लिए अनिल कुमार की रिपोर्ट।